नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand आदिवासी महोत्सव पर बोले Cm Hemant, स्वाभिमान के लिए एकजुट होकर खड़े होने की जरूरत। विश्व आदिवासी दिवस के मौके पर दो दिवसीय Jharkhand आदिवासी महोत्सव का रंगारंग आगाज हुआ। इस मौके पर कार्यक्रम के मुख्य अतिथि शिबू सोरेन और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन। Jharkhand आदिवासी महोत्सव 2023 पर डाक टिकट का भी लोकार्पण किया गया। वहीं 35 पुस्तकों को लोकार्पण किया गया। इस पुस्तक में आदिवासी जीवन पर किए गए तमाम शोध कार्यों से है। वहीं आदिवासी महोत्सव के अवसर पर खास डाक टिकट भी तैयार किया गया है। इस मौके पर मुख्य अतिथि राज्यसभा सांसद शिबू सोरेन ने कहा है कि सभी आदिवासी समुदाय की करीब करीब एक ही संस्कृति है। मेरा आग्रह है कि अपने बच्चों को शिक्षित जरूर करें। यह महोत्सव आदिवासी समुदाय की एकजुटता और आपसी भाईचारा को दर्शाता है। आने वाली पीढ़ी को अपनी संस्कृति और सभ्यता से जोड़कर रखने की आवश्यकता है। इस मौके पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि Jharkhand में आदिवासी महोत्सव मनाया जा रहा है। कार्यक्रम काफ़ी बड़ा है, हर तरह आदिवासी महोत्सव की धूम है, लेकिन इस खुशी में मणिपुर का दर्द झलक रहा है। अपने संबोधन में मणिपुर के दर्द को लोगों के साथ साझा किया, कहा कि हम एकजुट होकर स्वाभिमान के लिए खड़ा होने की जरूरत है। एक तीर एक कमान, आदिवासी एक समान के नारों से गूंजी राजधानी। विश्व आदिवासी दिवस के मौके पर एक ओर जहां Jharkhand सरकार की ओर से इसे राजकीय समारोह के रूप में मनाया जा रहा है, वहीं दूसरी ओर कई आदिवासी संगठनों ने इसे खुशी के रूप में नहीं मनाने की घोषणा की है। इसे लेकर Ranchi में मार्च निकाला गया और यूसीसी कानून का भी विरोध किया गया। बता दें, पूरे Jharkhand में विश्व आदिवासी दिवस धूमधाम से मनाया जा रहा है। एक तरफ Hemant सरकार इसे राजकीय समारोह के रूप में सेलिब्रेट कर रही है, तो दूसरी ओर तमाम आदिवासी संगठन अपने अपने तरीके से समाज की बातों को प्रकट कर रहे हैं। अरगोड़ा इलाके के आदिवासियों ने समस्त आदिवासी संगठन के हवाले से हरमू से अरगोड़ा चौक तक मार्च निकाला। संगठन के नेताओं ने चौक स्थित शहीद वीर बुद्धू भगत की प्रतिमा पर माल्यार्पण भी किया है। स्वतंत्रता दिवस समारोह तैयारी जोर शोर से शुरू। राजधानी के ऐतिहासिक मोराबादी मैदान में स्वतंत्रता दिवस की तैयारियां शुरू कर दी गई है। 15 अगस्त की सुबह 8 बजे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मोराबादी मैदान में तिरंगा फहराएंगे। इस बार स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर यूपी पुलिस भी परेड में हिस्सा लेगी। बता दें, स्वतंत्रता दिवस समारोह और परेड के लिए Ranchi के ऐतिहासिक मोराबादी मैदान में तैयारियां जोरों पर है। केंद्रीय बलों के साथ साथ Jharkhand पुलिस के अलग अलग विंग भी शानदार परेड का प्रदर्शन करेंगे। समारोह के दौरान कोई कमी न हो, इसके लिए परेड में हिस्सा लेने वाले सभी बटालियन हर दिन तीन घंटे लगातार मोराबादी मैदान में परेड का रिहर्सल कर रहे हैं। Ranchi के मोराबादी मैदान में होने वाले मुख्य समारोह में पहली बार उत्तर प्रदेश पुलिस भी परेड में हिस्सा लेगी।
सहायक आचार्य पद के लिए ऑनलाइन आवेदन की तिथि बढ़ी। Jharkhand के छब्बीस हजार एक सहायक आचार्य पद के लिए मंगलवार से किए जाने वाले ऑनलाइन आवेदन की तिथि बढ़ा दी गई है। अब 16 अगस्त से अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। अभ्यर्थी 15 सितंबर की मध्य रात्रि तक आवेदन कर सकेंगे। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने इसकी सूचना जारी कर दी है। जेएसएससी ने पहले 8 अगस्त से 7 सितंबर तक आवेदन की समय सीमा तय की थी। अब अपरिहार्य कारणों से Jharkhand प्रारंभिक विद्यालय सहायक आचार्य संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के लिए आवेदन करने की तारीखों में बढ़ोतरी की गई। 15 सितंबर तक आवेदन करने के बाद 17 सितंबर की मध्यरात्रि तक इसके परीक्षा शुल्क जमा हो सकेंगे। लोकसभा चुनाव से पहले डुमरी में होगा शक्ति परीक्षण। डुमरी विधानसभा की सीट 6 अप्रैल से खाली है। हेमंत सोरेन सरकार के शिक्षा मंत्री रहे जगरनाथ महतो के निधन से यह सीट खाली हुई है। संवैधानिक प्रक्रिया के तहत 5 अक्टूबर से पहले डुमरी सीट को उसका नया निर्वाचित जनप्रतिनिधि देना चुनाव आयोग की जिम्मेदारी है। चुनाव आयोग इसके लिए चुनाव की तारीख का ऐलान कर दिया है। 5 सितंबर को वोट डाले जाएंगे। इसके तीन दिन बाद 8 सितंबर को वोटों की गिनती होगी। डुमरी विधानसभा क्षेत्र के लिए नए जनप्रतिनिधि का नाम सामने आ जाएगा। बता दें, डुमरी उपचुनाव में सत्ता पक्ष और विपक्ष को दो प्रमुख पार्टियां चुनाव की तैयारियों में जी जान से जुटी हुई है। यह सीट झामुमो के खाते की थी। दिवंगत शिक्षा मंत्री और झामुमो नेता रहे जगरनाथ महतो की राजनीतिक विरासत संभालने वाली उनकी पत्नी बेबी देवी चुनाव मैदान में होंगी। वहीं झामुमो के लिए सीट जीतना प्रतिष्ठा का भी मामला है। दूसरी ओर एनडीए यह सीट जीतकर अपनी सियासी ताकत बढ़ाने की कोशिश करेगा। Ranchi में बुजुर्ग महिला से सोने की चैन की छिनताई। Ranchi में चैन स्नेचर का गिरोह सक्रिय है। आए दिन स्नेचर Ranchi के विभिन्न थानों क्षेत्र में स्नेचिंग की वारदात को अंजाम दे रहे हैं। वहीं पुलिस स्नेचर पर लगाम लगाने में विफल साबित हो रही है। बता दें, ताजा मामला सदर थाना क्षेत्र का है, जहां स्नेचर ने बुजुर्ग महिला से सोने की चैन छीन ली। जानकारी मिलने पर पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। सदर थाना क्षेत्र में स्नेचर का आतंक थमने का नाम नहीं ले रहा। बुधवार को एक बार फिर स्नेचर ने एक बुजुर्ग महिला को अपना निशाना बनाते हुए सोने की चैन की छिनताई कर ली है। डॉक्टर नहीं दे रहे अस्पतालों में योगदान, सरकार ने दी कार्रवाई की चेतावनी। स्वास्थ्य विभाग द्वारा हाल ही में नौ पदस्थापित उनतीस चिकित्सकों ने आदेश निकालने के बाद भी अस्पतालों में योगदान नहीं दिया है। जेपीएससी से मिली अनुशंसा के बाद उन्हें हाल ही में राज्य के विभिन्न जिलों के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में नियुक्त किया गया है। अब सरकार के अपर सचिव जय किशोर प्रसाद ने चिकित्सा पदाधिकारी के पद पर नियुक्त चिकित्सकों द्वारा प्रभार ग्रहण नहीं करने को लेकर निर्देश जारी किए हैं। इन्हें 15 अगस्त तक हर हाल में प्रभार ग्रहण करने का निर्देश दिया गया। विभाग ने कहा है कि उक्त अवधि तक प्रभार ग्रहण नहीं करने की स्थिति में उन्हें यह स्पष्टीकरण देना होगा कि क्यों नहीं उन्हें सरकारी सेवा से सदा के लिए प्रतिबंधित कर दिया जाए। इसके साथ ही अनुज्ञप्ति रद्द करते हुए राष्ट्रीय आयुर्विज्ञान आयोग को उनका डॉक्टर होने का रजिस्ट्रेशन रद्द करने की अनुशंसा भेजने की बात कही है।
ईडी कर सकता है एनटीपीसी के तीन हजार करोड़ के मुआवजा घोटाला की जांच। हजारीबाग में एनटीपीसी जमीन अधिग्रहण में करीब तीन हजार करोड़ रुपए के अनुमानित जमीन मुआवजा घोटाला मामले में ईडी के रांची स्थित क्षेत्रीय कार्यालय के असिस्टेंट डायरेक्टर देवव्रत झा की ओर से Jharkhand हाई कोर्ट में हल्फनामा दायर किया गया है। इसमें यह कहा गया है कि इस सिलसिले में दर्ज कराई गई प्राथमिकी में लगाई गई धाराएं ईडी के शेड्यूल ऑफिस की सूची में शामिल है, इसलिए ईडी पीएमएलए के तहत जांच कर सकता है। मुआवजा घोटाले के मामले में सीबीआई या ईडी से जांच कराने को लेकर एक जनहित याचिका हाई कोर्ट में दायर की गई है। याचिका की सुनवाई के दौरान अदालत ने ईसी, सीबीआई और राज्य सरकार को नोटिस देकर जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया था। धनबाद में 108 एम्बुलेंस के ड्राइवर और कर्मचारी हड़ताल पर। धनबाद में बकाया वेतन की मांग को लेकर 108 एम्बुलेंस चालक मंगलवार आधी रात से हड़ताल पर चले गए हैं। पूर्व में ही एम्बुलेंस चालकों ने बकाया वेतन नहीं मिलने पर हड़ताल की चेतावनी दी थी। जानकारी के अनुसार मंगलवार को एम्बुलेंस चालकों को पाँच माह की जगह मात्र एक माह के बकाया वेतन का भुगतान किया गया। इससे असंतुष्ट हो वे हड़ताल पर चले गए हैं। बता दें कि सभी 108 एम्बुलेंस चालक निजी एजेंसी जिकिजा हेल्थ केयर लिमिटेड के तहत कार्यरत हैं। उनकी हड़ताल से दूर दराज के मरीजों व सड़क हादसों में घायल हुए लोगों को अस्पताल पहुंचाने में मुश्किल हो जाएगा। मेडिकल कॉलेजों से रेफर किए मरीजों को रिम्स व अन्य सरकारी संस्थान ले जाने में परेशानी भी होगी। ज्ञात हो कि जिले में 108 एम्बुलेंस के संचालन की जिम्मेवारी नई एजेंसी ईएमआरआई ग्रीन को सौंपी गई है। प्राथमिक शिक्षकों के प्रमोशन की गाइडलाइन तय। राज्य भर के प्राथमिक शिक्षकों के लिए अच्छी खबर है। Jharkhand सरकार के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के अंतर्गत संचालित होने वाले प्राथमिक शिक्षा निदेशालय की तरफ से सरकार के सचिव के रवि कुमार ने सभी जिला के उपायुक्त एवं जिला शिक्षा अधीक्षक को पत्र भेजा है। इसमें राजकीयकृत प्रारंभिक विद्यालयों के शिक्षकों की वरीयता सूची के निर्माण में शिक्षकों की आपसी वरीयता के निर्धारण के बिंदु पर मार्गदर्शन भेजा है। पत्र में कहा गया है कि नई संशोधित नियमावली के गठन की तिथि तक प्रारंभिक शिक्षकों की आपसी वरीयता के निर्धारण एवं वरीयता सूची का निर्माण अनुशंसा के आलोक में यथाशीघ्र पूर्ण करते हुए नियमानुकूल प्रोन्नति की कार्रवाई सुनिश्चित करने का निर्देश प्राप्त हुआ है। Jharkhand के राज्यपाल को श्री कृष्ण जन्माष्टमी व अमृत दही हांडी प्रतियोगिता का आमंत्रण। श्री कृष्ण जन्मोत्सव समिति Ranchi की ओर से छः व सात सितंबर को श्री कृष्ण जन्माष्टमी महोत्सव का आयोजन राजधानी Ranchi के मेन रोड में बड़ी ही धूमधाम से मनाया जाएगा। आयोजन समिति के संरक्षक संजय सेठ के संग राजभवन में Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन को श्री कृष्ण जन्माष्टमी महोत्सव का आमंत्रण दिया गया। इस मौके पर समिति के अन्य पदाधिकारी उपस्थित थे। मीडिया प्रभारी प्रमोद सारस्वत ने बताया है कि बाल गोपाल प्रतियोगिता एवं दही हांडी फोड़ो प्रतियोगिता का रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य होगा। अमृत दही हांडी प्रतियोगिता में पुरुष गोविंदा टीम व महिला गोविंदा टीम भाग ले सकेंगे, जिसका रजिस्ट्रेशन समिति में गोविंदाओं की टीम को कराना अनिवार्य होगा। इस बार ठाकुर जी को भोग प्रसाद मोटे अनाज का लगेगा।
Jharkhand में मिशन इंद्रधनुष के सहारे टीकाकरण की कोशिश। धनबाद में खसरा से तीन बच्चों की मौत और नियमित टीकाकरण में पिछड़ने के बाद मिशन इंद्रधनुष अभियान की शुरुआत की गई है, लेकिन स्वास्थ्य विभाग की ओर से मिशन इंद्रधनुष के लिए बनाए गए माइक्रो प्लान और धरातल पर वास्तविकता में काफ़ी अंतर देखने को मिल रहा है। सात अगस्त से बारह अगस्त तक के बीच धनबाद में मिशन इंद्रधनुष के तहत जीरो से लेकर पाँच वर्ष के बच्चों और गर्भवती महिलाओं को टीकाकरण अभियान की शुरुआत हुई है। बता दें, राज्य स्तरीय टीम ने विभिन्न प्रखंडों में दौरा किया, लेकिन माइक्रो प्लान के अनुसार कहीं भी लाभुक नहीं मिल रहे हैं। गोविंदपुर प्रखंड में लाभुकों की संख्या अधिकारियों को नहीं मिल रही है। धन्यवाद।